ओके, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। और अब तक की हम अपनी बेसिक बेसिक की सारी वीडियोस, ग्रामर की बेसिक की सारी वीडियोस हम कंप्लीट कर चुके हैं। और आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं प्रोनाउन को डिटेल में। ओके, और आज देखो प्रोनाउन का लेग जो ये कॉन्सेप्ट है या जो प्रोनाउन को हम डिटेल में करने वाले हैं ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, जिसमें बहुत सारे टॉपिक हम कवर करने वाले हैं। मेरा ये मानना है कि जब ये प्रोनाउन खत्म हो जाएगा तो हम ये, मैं ये कह सकता हूँ कि अप्रोक्सीमेट 60% सिलेबस खत्म हो जाएगा english grammar का, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट हैं, बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी इसके अंदर। तो आज हम करेंगे प्रोनाउन का ही, देखिए पार्ट वन है, काफ़ी सारे पार्ट आएंगे, बेसिक्स फिर से आएंगे। अभी बेसिक की जितनी वीडियो मैंने आप लोगों को करवाया है, उसके अलावा कुछ और बेसिक बच गए थे, उनकी ज़रूरत मुझे इस प्रोनाउन में पड़ेगी तो मैं वहाँ पर आप लोगों को कराऊंगा। तो आज हम इस प्रोनाउन के फर्स्ट पार्ट में हम देखेंगे सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव और पॉसेसिव केस। ये तीन चीज़ें हम देखने वाले हैं। सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव के को, केस को कहते हैं पर्सनल प्रोनाउन। ओके, इंट्रोडक्शन में दे देता हूँ प्रोनाउन का। प्रोनाउन का इंट्रोडक्शन क्या है कि जैसे हिंदी में हम कहते हैं संज्ञा के स्थान पर आने वाले को सर्वनाम कहते हैं, वैसे ही इंग्लिश में, इंग्लिश में कहते हैं it, it stands, it stands for a noun, it stands for a noun. Noun की जगह पे आने वाले को प्रोनाउन कहते हैं। For example Sachin, Sachin plays, Sachin plays cricket, Sachin plays cricket. अब दोबारा से मुझे इसे सचिन के बारे में ही लिखना है तो मैं सचिन का यूज नहीं करूंगा, सचिन का यूज नहीं करूंगा, इसकी जगह पर ही यूज करूंगा। ही, आ, कहीं पर भी लिख दो, he lives in, he lives in Delhi. Okay, he lives in Delhi, clear. तो यहां पर प्रोनाउन, प्रोनाउन क्यों आया? नाउन की रिपीटेशन रोकने के लिए। क्लियर हुआ। यहां पर मैंने आप लोगों के लिए यहां पे लिख रखे है कि टाइप्स, प्रोनाउन के टाइप्स कितने होते हैं, तो पर्सनल प्रोनाउन कुल टोटल दस हैं, possessive pronoun तो आज हम ये दो करने वाले हैं, पर्सनल और पॉसेसिव। आता हूं एक बार इनका मीनिंग भी बताऊंगा। Demonstrative, distributive, reciprocal, reflexive, emphatic, indefinite, relative, interrogative, ये टोटल दस टाइप के प्रोनाउन है और इन दस को हम करेंगे धीरे धीरे वीडियोस में, अलग अलग पार्ट्स में इन सबको हम कंप्लीट कर लेंगे। ओके, आज हम करेंगे पर्सनल। पर्सन का मतलब जो होते हैं ना हमारे सामने first person, second person, third person, इन सबको हम देखने वाले हैं। क्लियर। और पॉसेसिव, पॉसेसिव का मतलब होता है अधिकार, अधिकार जताने वाले। क्लियर, वो चीज हम करेंगे। अब एक चीज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर आप लोगों ने बेसिक की वीडियोस नहीं देखी है तो जाकर वो देखिए, क्योंकि बहुत सारी चीजें, बहुत सारी क्या मैं ये कह रहा हूं कि ये वाला जो लेक्चर है या फिर ये जो वीडियो है वो पूरी की पूरी डिपेंडेंट है पिछली वीडियोस के ऊपर, क्योंकि मैंने वहाँ पर आप लोगों को किसी भी सेंटेंस को ब्रेक करना सिखा दिया, जैसे ये वर्ब है, ये सब्जेक्ट है, how we identify this is a subject, कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे सब्जेक्ट है, कौन कौन सी चीज़ें हम हमें ध्यान रखनी है, कब प्रिपोजिशन आई है, प्रिपोजिशन का ऑब्जेक्ट आया है, प्रिपोजिशन के ऑब्जेक्ट का कोई लेना देना नहीं होता वर्ब से। तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को डिस्कस कर चुका हूँ अपनी प्रीवियस वीडियोज़ के साथ। तो अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं प्रोनाउन की, तो पिछली वाली वीडियो नहीं देखी तो कोई फ़ायदा नहीं है वीडियो देखने का, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऊपर से जाने वाली हैं। अगर जिन्होंने देख रखी है तो ये उनके लिए बेनिफिशियल है। ओके, तो अब बिना बात के काफ़ी सारी बातें होंगी क्योंकि मुझे बहुत सारा कॉन्सेप्ट कराना है, तो आगे बढ़ते हैं। ओके, तो मैं ये करवा रहा हूँ आप लोगों को पर्सनल प्रोनाउन, फिर हम पोसेसिव पे चलेंगे, फिर बाद में बाकी के जो बाकी बच गए वो प्रोनाउन हम देखेंगे। ओके, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस। पहले तो सोचा था खुद लिखूं, फिर सोचा कि <laughs> लिखा लिखाए ले आते हैं कि सारा मैंने लिखा है, ऐसा नहीं है कि किसी और ने लिखा है। ओके, यहाँ पे देखिए आपके यहाँ पे लिखा हुआ है सब्जेक्टिव और नॉमिनेटिव केस, यहाँ पे लिखा हुआ ऑब्जेक्टिव केस, यहाँ पर आई, मी, वी, अस। देखिए आई एक सब्जेक्टिव केस है। सब्जेक्टिव केस क्या है, इसको एग्जांपल से भी मैं समझाने वाला हूँ जो सब्जेक्ट की जगह पे आते हैं, और ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, ऑब्जेक्ट की जगह पे आते हैं। अभी एग्जांपल के थ्रू भी हम इन चीजों को करेंगे। आई का सब आई होता है सब्जेक्टिव केस, मी इसका आई का ही ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है मी, वी एक सब्जेक्टिव केस होता है, इसका ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है अस, यू और इसका यू यानी दोनों का सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस सेम रहता है। थोड़ा ध्यान यहाँ पे देने वाली बात है। ही, ही का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है हिम होता है, शी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है हर होता है, और इट का ऑब्जेक्टिव केस इट होता है, यहाँ पर भी ध्यान देने वाली बात है। दे का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है देम होता है। देखिए एग्जामिनर इतने आसान क्वेश्चन नहीं देगा कि वो आपको आई और मी में फंसा दे, वो आप लोगों को ऐसी चीजें देगा। देखो इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आप लोगों को नहीं पता होंगी। पता होने का मतलब ये है आ, कि आपने वो पढ़ नहीं रखी होती हैं। हमने ज्यादातर ये आई मी बिल्कुल सिंपल सी चीजें कर रखी होती हैं, तो इसलिए हमें ये चीजें याद हैं। अभी थोड़ी देर में मैं इसके ऊपर डिस्कस करूँगा पॉसेसिव के ऊपर। अभी फिलहाल इन दोनों को ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव केस को थोड़ा सा समझ लेते हैं। थोड़ा सा समझने का मतलब है यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए दो एग्जाम्पल लिखे हैं कि भैया ही आएगा हिम आएगा, हमें ये आइडेंटिफाई करना है। मुझे लगता है ये बच्चा कर लेता है, बहुत आसान है, मुझे पता है बहुत आसान है, बट मैं बहुत बेसिक से करवा रहा हूँ, बेसिक से मुझे एडवांस पे लेके जाना है। तो मैं ये चाहता हूँ कि बच्चा जब मेरे साथ जुड़ रहा है, चाहे वो एडवांस लेवल का हो चाहे वो जीरो लेवल का हो, मैं उसको जीरो ही कंसीडर करके चल रहा हूँ, बाद में उसको एडवांस में लेके जाऊंगा। मे भी आप लोगों को ये आता होगा, शायद आप लोग स्किप कर सकते हैं, अगर जिनको नहीं आता है तो उनके लिए चीजें हैं ना।
मैं तो सारी चीजों को मतलब ऐसे मान के चल रहा हूँ, मेरे सामने जो स्टूडेंट है जो भी इस वीडियो को देख रहा है वो जीरो पे है, मैं उसको एडवांस पे कंसिडर कर ही नहीं रहा। ओके, तो यहाँ पर आएंगे, सेंटेंस देखेंगे, ही हिम, ये स्लैश लगा रखे हैं, इन दोनों में से क्या आएगा, प्लेज क्रिकेट। अब अपनी ट्रिक क्या रहेगी, पहले हमेशा वर्ब इस सेंटेंस को ब्रेक करना। ब्रेक करने की शुरुआत कैसे करेंगे, वर्ब से। फिर से एक बार आपको याद दिलाता हूँ, वर्ब। वर्ब क्या होती है, जो एक्शन को रिप्रेजेंट करती है। ये चीज़ तो मैं बहुत अच्छे से बता चुका हूँ, जो एक्शन को रिप्रेजेंट करती है, जिसकी तीन फॉर्म होती हैं। और एक्शन के अलावा भी मैं आप लोगों को करा चुका हूँ, क्योंकि वर्ब का एक बेसिक लेक्चर है, बहुत अच्छे से मैंने आप लोगों को वहाँ पे कहा है। बल्कि वर्ब के बेसिक बेसिक में तीन वीडियोज हैं, वहां पर आप लोगों को करवाया मैंने। ओके, यहाँ पर आ गया प्लेज हो गया वर्ब। अब क्रिकेट क्या बनेगा, क्रिकेट बनेगा इस वर्ब का ऑब्जेक्ट। कैसे, मैंने आप लोगों को बताया, एक तो टेम्पररी तौर पे व्हाट, एक तो टेम्पररी तौर पे व्हाट या होम का रिप्लाई ले लो वर्ब से। प्लेज what, plays cricket, तो ये आपको ऑब्जेक्ट मिल गया, नाउन है, प्रॉपर है, क्लियर यहाँ पे। अब एक चीज मैंने डिस्कस की थी कि सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा, ये दोनों चीजें बहुत जरूरी हैं, हंड्रेड परसेंट ये चीजें आएंगी आएंगी। अगर वर्ब आएगी तो उसके लिए सब्जेक्ट आएगा, और सब्जेक्ट आएगा तो उसके लिए वर्ब आएगी। तो यहाँ देखो जरा, ये प्लेज वर्ब आई, इसके लिए इसका सब्जेक्ट चाहिए। सब्जेक्ट ये बन नहीं सकता क्रिकेट, क्यों नहीं बन सकता, क्योंकि ये जो सेंटेंस है वो पैसिव में नहीं लिखा हुआ, वो एक्टिव में लिखा हुआ है, और एक्टिव में सब्जेक्ट कौन होता है, सब्जेक्ट होता है डूअर, सब्जेक्ट होता है डूअर। तो यहां पर सब्जेक्ट हमें डूअर चाहिए, तो क्रिकेट इसको खेल नहीं सकता, क्रिकेट को तो खेला जाएगा, एक तो ये हमने देख लिया। ये मैंने आप लोगों को पैसिव, पैसिव और एक्टिव वाली चीज भी मैंने आप लोगों को करवा रखी है। देखिए सारी चीज मैंने करवा रखी है। ये जो चीजें मैं टर्म यूज करने लगा हूं, देखिए बेसिक करने का पहले मेरा मेन मोटिव यही था, जब मैं आप लोगों के लिए डिटेल पे जाऊं तो कुछ टर्म्स मैं वहां पे यूज करूं तो कंफ्यूज नहीं होना है, तभी मैं बेसिक में सारी चीजें करवा देता हूं ताकि यहाँ टाइम खराब ना हो, मैं पैसिव एक्टिव यहाँ ना समझाऊं क्योंकि मैं वो समझा चुका हूं। ओके, तो यहाँ पर सब्जेक्ट हमें क्या चाहिए, डूअर चाहिए। अब यहाँ पर इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट के लिए क्या सब्जेक्टिव केस आएगा या ऑब्जेक्टिव केस आएगा, जरा देखो जरा, सब्जेक्टिव केस आएगा या ऑब्जेक्टिव केस आएगा? ही होता है सब्जेक्टिव केस, और हिम क्या होता है, एक ऑब्जेक्टिव केस। हमें क्या चाहिए यहाँ पे, प्ले लिखा हुआ है, प्ले के लिए सब्जेक्टिव सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट का काम क्या करेगा, ही करेगा, हिम नहीं करेगा, इसलिए ही आया। अब बच्चा जानता है, बच्चा जानता है ही कर, ही आएगा, हिम नहीं आएगा, ये जानता है, लेकिन क्यों आएगा ये रीजन मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, क्योंकि सब्जेक्टिव केस चाहिए मुझे। He plays cricket, subjective case चाहिए, इस एक्शन को करने वाला चाहिए और इसका वर्ब, इसका इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट चाहिए, इसलिए सब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट नहीं आएगा यहाँ पे। अगले सेंटेंस में चलिए, यहाँ पर वर्ब क्या है, स्कोल्ड है, स्कोल्ड क्या होगी, वर्ब होगी। ये स्कोल्ड करने का काम क्या है कि इसने रोशनी ने किया, रोशनी क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट है, और यहाँ पर क्या है, ये नाउन है, नाउन में भी क्या है, प्रॉपर है। अब स्कोल्ड, स्कोल्ड किसको किया, इस वर्ब का एक्शन किसके ऊपर हुआ, देखिए एक होता है सब्जेक्ट जो एक्शन को करता है, एक होता है ऑब्जेक्ट।
जिसके ऊपर एक्शन हो जाता है। अब स्कोल्ड करने का ये काम किसके ऊपर हुआ? ये काम हुआ इनके ऊपर, ही या हिम के ऊपर, यानी यहाँ पर हमें रिसीवर चाहिए। रिसीवर कौन होता है? ऑब्जेक्ट होता है। और ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा? ऑब्जेक्टिव केस ये हिम होगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट ये रहा हमारे सामने, तो यहाँ पर ही नहीं आएगा, हिम आएगा। बच्चों वाली चीजें हैं ये, और एरर नहीं आते हैं इसके ऊपर। क्यों नहीं आते हैं? क्योंकि ये हर एक बच्चा जानता है, एग्जामिनर कभी भी इस चीज के ऊपर ये नहीं देगा कि ही लगाना है या हिम लगाना है, वो कुछ और चीजें देगा, वही उसके ऊपर डिस्कस करना है। ये तो मैंने आप लोगों को पर्सनल प्रोनाउन समझा दिया, अभी थोड़ी चीजें और रह गई हैं पर्सनल प्रोनाउन में, ठीक है, ये चीज होगी। अब पर्सनल प्रोनाउन में ये जो आई वी होता है, इसको हम कहते हैं फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन, क्योंकि पर्सनल प्रोनाउन होता है, पर्सन की बात करते हैं, फर्स्ट पर्सन। ये यू होता है सेकंड पर्सन, अभी करेंगे, यू होता है सेकंड पर्सन, और ये जो बाकी बच गए ये कहलाते हैं थर्ड पर्सन। कौन होते हैं भैया फर्स्ट पर्सन कौन होता है, सेकंड पर्सन कौन होता है, इसके बारे में अभी डिस्कस करते हैं। फर्स्ट पर्सन वो होता है जो बात करता है, स्पीकर। फर्स्ट पर्सन वो होता है जो बात करता है, बोलने वाला, यानी आई वी यहाँ पर स्पीकर है, यानी आई और वी हमेशा जो भी बात करेंगे या जो भी सेंटेंस में बात कर रहा होगा वो फर्स्ट पर्सन कहलाएगा। यू कौन होता है? सेकंड पर्सन होता है। सेकंड पर्सन क्या होता है भैया? लिसनर, जो सुनता है, जो बात को सुनता है, लिसनर, जो बात को सुनने वाला होता है। ये कहने वाला होता है, एक सुनने वाला होता है। एक होता है जिसके बारे में बात हो रही होती है, टॉक अबाउट, जिसके बारे में बात हो रही होती है, वो होते हैं थर्ड पर्सन। देखो जरा, आई ने ही को कहा, साइड सॉरी सॉरी सॉरी, ये वाली, ये एक मिनट, हाँ ये रफ कर देते हैं, ओके, हम्म, जैसे आई ने यू को कहा, आई स्पीकर है, यू लिसनर है, आई ने यू को कहा कि ही इंटेलिजेंट है। देखिए आई बात करने वाला हो गया, स्पीकर हो गया, यू उसकी बात सुनने वाला लिसनर हो गया, और ही जिसके बारे में बात हो रही है यहाँ पे थर्ड पर्सन हो गया। क्लियर यहाँ पे? तो आई ने यू को कहा ही, ही जो है वो इंटेलिजेंट है। तो ये बात होती है। तीन पर्सन होते हैं, first person, second person, third person. First person speaker होते हैं जो बात करते हैं, सेकंड पर्सन लिसनर होते हैं जो सुनते हैं, थर्ड पर्सन टॉक अबाउट जिनके बारे में बात की जाती है। क्लियर? ये इसलिए इनको पर्सनल प्रोनाउन कहा जाता है क्योंकि ये पर्सन की बात करते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू हमने इनको समझ भी लिया है कि ये पर्सनल प्रोनाउन हम कैसे यूज करेंगे, ही हिम ये वाली चीजें होती हैं, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस, ये हम समझ चुके हैं। अब एरर किनके ऊपर आता है वो चीजें हम देखने वाले हैं। आओ जरा, ये कंप्लीट होगी अपनी। अब यहाँ पर आते हैं पोसेसिव। पोसेसिव का मतलब होता है अधिकार, पोसेसिव का मतलब होता है अधिकार जताना, अधिकारवाचक। क्लियर? अब दो तरीके से अधिकार जताए गए हैं, एक प्रोनाउन से और एक adjective से। और ये adjective वाली चीजें मैं आप लोगों को करवा चुका हूँ।
adjective का मैंने जब बेसिक कराया था बहुत अच्छे से करवाया था मैंने। adjective वर्सेस प्रोनाउन का भी एक आप लोगों को टॉपिक करवाया है मैंने, adjective वर्सेस एडवर्ब का भी टॉपिक मैंने आप लोगों को करवाया है। तो आप लोगों को ये अच्छे से पता है, ये जो वर्ड है my, our, your, his, her, its, their, ये जो होते हैं वो adjective होते हैं, वो किसी चीज़ के ऊपर अधिकार जताते हैं, इसलिए इनको possessive adjective कहा जाता है। लेकिन at the same time possessive pronoun भी होते हैं। अभी फर्क भी समझेंगे possessive pronoun और possessive adjective में क्या फर्क होता है। आओ जरा, माइन ये हो गया, जरा ध्यान रखना है। आई का पोसेसिव केस क्या होता है? माइन। वी का पोसेसिव के आर्स, यू का पोसेसिव के यूअर्स, ही का हिज। जरा इसके ऊपर ध्यान देना, हिज और हिज, ये है एग्जाम का पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। बोलते वक्त, लिखते वक्त, एग्जाम के टाइम, एरर के टाइम बहुत मिस्टेक आती है इसके ऊपर, his, his, क्योंकि भैया वो possessive pronoun भी होते हैं और possessive adjective भी होते हैं। अभी करेंगे इसके ऊपर बहुत बढ़िया सेंटेंस करने वाले हैं। फिर आता है हर्स, हर एक चीज इसके ऊपर ध्यान देने वाली, हर एक adjective होता है और हर यहाँ पे एक ऑब्जेक्टिव केस भी होता है, ये वाली भी चीज ध्यान देने वाली है। इट का possessive pronoun नहीं होता है, इट का possessive adjective होता है इट्स। यहाँ पर देयर्स, देयर, ये वाली चीज आप लोगों को याद रखनी है। Okay, mine, ours, yours, his, hers, फिर क्रॉस, देयर्स, ये होते हैं possessive pronoun. Possessive pronoun क्या काम करते हैं? अधिकार जताते हैं। अभी जरा देखो इसको अच्छे से करेंगे। एक चीज बताओ मुझे, प्रोनाउन है क्या? प्रोनाउन है क्या? प्रोनाउन जो है वो नाउन की जगह पे आता है। प्रोनाउन है क्या? प्रोनाउन जो है वो नाउन की जगह पे आते हैं। यहाँ पर आप एक चीज देखेंगे, पोसेसिव लिखा हुआ है। पोसेसिव क्या? possessive pronoun बोल रहे हो, तो एक तो नाउन की जगह पे आएगा, दूसरा यहाँ पे पोसेसिव लिखा नहीं, अधिकार भी जताएगा, यानी दो काम करेगा possessive pronoun, अधिकार जताते हुए नाउन की जगह पे आएगा। नाम से देखो ना, अधिकार जताते हुए नाउन की जगह पे आएगा, उसे कहेंगे हम possessive pronoun. अभी एग्जाम्पल के थ्रू हम इन चीजों को समझेंगे। अब मैंने आप लोगों के सामने एक बात रखी थी कि नाउन क्या काम करता है। जब पहली वीडियो आई थी, नाउन पांच काम करता है, सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, प्रीपोजिशन ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का। ये मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। अब नाउन ये काम करता है तो मैंने आप लोगों को बताया था प्रोनाउन है क्या। प्रोनाउन एक तरीके से इसका भाई तो है। क्यों भाई है भैया? क्योंकि नाउन की जगह पे आता है, उसकी रिपीटेशन को रोकता है। अगर नाउन इसका, प्रोनाउन इसका भाई है तो काम भी यही करेगा ना, सेम टू सेम पांचों। ध्यान रखना इस चीज को। अगर नाउन जो काम कर रहा है उसका भाई भी तो वही काम करेगा ना। ओके, थोड़ा बहुत डिफरेंस है, वो आप लोगों को मैंने एक पहली वाली वीडियो के अंदर डिस्कस कर दिया था, और हो सकेगा तो मैं इसी वीडियो में भी वो डिस्कस कर दूंगा। छोटा सा एक माइनर सा डिफरेंस होता है नाउन और प्रोनाउन के बीच में कि भैया सिमिलैरिटी तो है भाई भाई में, लेकिन कुछ डिफरेंस भी तो होते हैं ना।
वही चीज़ें मैं डिस्कस कर दूंगा। ओके, तो possessive pronoun हो गया, समझ में आया। Possessive pronoun अधिकार जताने वाले प्रोनाउन होते हैं। Possessive adjective क्या आते हैं, अधिकार जताने वाली ही एडवर्ब, अ, adjective होती हैं। मैं इसको एक एग्जांपल से और समझा देता हूँ। जैसे my car, my car, इसको मेरा अधिकार जता रहा हूँ इस कार के ऊपर, मुझे इस कार की रिपीटेशन भी रोकनी है और मुझे इसके ऊपर अधिकार भी जताना है, तो मैं करूँगा माइन। ठीक है, ये है क्या, possessive, possessive pronoun, possessive, uh, pronoun, possessive pronoun is equal to है adjective, adjective प्लस में नाउन, ये दोनों के इक्वलेंट हैं। यानी adjective जिसके ऊपर अधिकार जताएगा उसके इक्वलेंट है possessive pronoun. क्लियर? यहाँ पे my car लिखो या माइन लिखो, यहाँ पर आप लोगों के लिए दोनों चीजें बराबर हो जाएंगी। ओके, अच्छा, अब सेंटेंस में चलते हैं, पोसेसिव केस के ऊपर चलते हैं। यहाँ पर आप लोगों को मैं एक छोटा सा काम दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज करना है और जितना हो सके, जितना हो सके, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल करेक्ट करने हैं, मैं बस इतना कह रहा हूँ कि वीडियो को पॉज करके चार सेंटेंस हैं, इन सेंटेंस को ब्रेक करना है। ब्रेक करेंगे तभी आप लोगों को सीखने में मजा आएगा, पता चलेगा कि एक्चुअल में दिक्कत क्या है, कहाँ मेरे सामने दिक्कत है। देखिए, जब तक करेंगे नहीं तब तक कुछ नहीं पता चलेगा, आपके सामने आपकी गलती निकल के नहीं आएगी, आप कहाँ अटक रहे हो वो पता नहीं चलेगा। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, वीडियो पॉज करिए और ओके <laughs> मैंने वीडियो पॉज कर ली होगी, I hope so, और आप लोगों ने करके देखी होंगी, नहीं किए तो एक बार वीडियो पॉज कर लीजिए और कर लीजिए, और जिन्होंने कर लिया बहुत अच्छी बात है, मैं आपका आप लोगों को करवा देता हूँ। यहाँ पर पहला सेंटेंस लिखा हुआ है, कहाँ गया ये, अरे ये कहाँ गया, एक मिनट, इसको क्या हो गया, अरे ये क्या हो जाता है, इसको अटक गया क्या, एक मिनट एक मिनट, ओके ओके ओके, आ गया आ गया। ये कभी कभी ना इसको दौरे पड़ जाते हैं। <laughs> Okay, possessive case, possessive case में अब यहाँ पर हम कर रहे हैं our team has, our team has scored 400 runs against your. अब यहाँ पर वर्ब क्या है, मैंने क्या कहा था, हम हमेशा जब भी सेंटेंस को ब्रेक करेंगे तो कैसे करेंगे, हमेशा वर्ब से करेंगे। तो वर्ब क्या है, स्कोर्ड, ये रही वर्ब। अब ये है मेन वर्ब, ये हैज क्या है, ये हैज ए हेल्पिंग वर्ब। क्लियर। स्कोर्ड what, scored किया रन्स, रन्स क्या बनेंगे, इस स्कोर वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेंगे। ओके क्लियर। अब ये 400 क्या कर रहे हैं, इस रन्स को क्वालिफाई कर रहे हैं, इनको कहेंगे हम adjective. Adjective में भी कौन सा, न्यूमरल, न्यूमरल के अंदर भी कौन सा, कार्डिनल। क्लियर, ठीक है, ये नाउन है। ओके, अब ये अगेंस्ट क्या होते हैं, अगेंस्ट होती है प्रीपोजिशन, अगेंस्ट होती है प्रीपोजिशन। अब प्रीपोजिशन सर हमें नहीं पता ये अगेंस्ट प्रीपोजिशन होती है। देखिए मैंने आप लोगों को कुछ कॉमन प्रीपोजिशन कराई थी, टू, for, from, in, at, between, ये आप लोगों को मैंने कॉमन प्रीपोजिशन करवाई थी। एक और प्रीपोजिशन ले लो, अगेंस्ट, अगेंस्ट आ गया, विद आ गया, विदाउट आ गया, ये आप लोगों के लिए और प्रीपोजिशन आ जाएंगी। अब जब भी सेंटेंस में ये वर्ड आएंगे तो आप क्या पहचान नहीं पाओगे कि ये सेंटेंस है। ऑफ हो गया, ऑफ है, फ्रॉम है, ये वाली जो कॉमन प्रीपोजिशन है ये आप पहचान नहीं पाओ। अच्छा मैंने लिख दिया था क्या ऊपर फ्रॉम, तो ये जब भी प्रीपोजिशन आएंगे पहचान नहीं पाएंगे, पहचान लेंगे भाई, सीखने ही तो आए हो, सीख रहे हो। आज आप लोगों को पता चल गया ये प्रीपोजिशन है, आगे से कभी भी किसी सेंटेंस में देखोगे तो क्या पता नहीं चलेगा प्रीपोजिशन है? बेशक पता चलेगा, सीख ही रहे होते हो, सीख ही तो रहे हो, मतलब सीखने के दौर में ही हो अभी। ओके, यहाँ पर देखो वर्ब आई। अब वर्ब क्या है, वर्ब जब भी आएगी अपना क्या मांगेगी, सब्जेक्ट मांगेगी। तो इसका सब्जेक्ट मुझे क्या देना पड़ेगा, इस टीम को देना पड़ेगा। ये टीम क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। टीम है क्या, नाउन है, कलेक्टिव है। ओके, अब वर्ड कौन सा रह गया, वर्ड्स रह गया ये यूअर्स, आवर्स, अच्छी आवर्स रह गया। अब आवर्स रह गया, ये है क्या, ये है प्रोनाउन, वो भी कौन सा, Possessive Pronoun है। Possessive Pronoun है तो अब क्या ये सही है? देखिए मुझे लगता है बच्चे को पता है कि यहाँ पर आवर्स नहीं आएगा, आवर्स की जगह our team आएगा। अब क्यों आएगा उसका रीजन मैं देता हूँ आप लोगों को। देखो ये Possessive Pronoun है, डबल पी लिख रहा हूँ मैं, पी का मतलब पोसेसिव, पी का मतलब प्रोनाउन। अब Possessive Pronoun है, दिक्कत क्या आती है, हम इसको आवर, अ, मतलब आवर्स क्यों नहीं रख सकते? रीजन बड़ा साफ सा है मेरे दोस्त। रीजन ये है, ये नाउन आया हुआ है, ये सब्जेक्ट बना हुआ है, आप इसको प्रोनाउन बना रहे हो, प्रोनाउन बोलोगे इसको Possessive Pronoun, तो ये क्या होगा, ये कहेगा कि भैया आपने मुझे प्रोनाउन तो बना दिया, लेकिन मेरा काम तो डिसाइड करो, काम क्या है नाउन बनने का, अ, मतलब काम क्या है मेरा सब्जेक्ट बनने का, क्योंकि नाउन का भाई है तो सब्जेक्ट बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेगा और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेगा। तो ये पांच काम बोलेगा कि भैया अगर तुमने मुझे प्रोनाउन बनाया है तो मुझे पांच काम में से एक काम तो डिसाइड करो। देखो मैं आप लोगों को बार-बार कहता आ रहा हूँ कि जो भी english grammar में जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, आठों को कोई ना कोई काम असाइन कर रखा है। अगर काम असाइन ही नहीं किया होता तो वो बनाए ही क्यों होते। सेम ऐसे ही प्रोनाउन का काम क्या है, वो नाउन की जगह पे आएगा, और नाउन जो काम करता है वो प्रोनाउन भी करेगा। तो यहाँ पर क्या है, ये नाउन की जगह, ये प्रोनाउन जो है वो नाउन की जगह पे आए हुए एक तरीके से। तो ये पांच काम करेगा, सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, प्रीपोजिशन ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का। तो इन पांचों में से कोई एक काम तो हम यहाँ पे कराना पड़ेगा ना। तो आओ जरा, क्या ये सब्जेक्ट बनेगा? ऑलरेडी सब्जेक्ट आ चुका है। क्या सर एक सेंटेंस में दो सब्जेक्ट नहीं आ सकते? बेशक आ सकते हैं, बेशक आ सकते हैं। दो सब्जेक्ट लगाओ, तीन सब्जेक्ट लगाओ, जितनी मर्जी है उतनी सब्जेक्ट लगाओ, लेकिन एक कंडीशन ये होती है कि कब सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट जोड़ने हैं तो कंजंक्शन आता है भैया। कंजंक्शन कहाँ है यहाँ पे? क्लियर हुआ? देखिए दो पेज होते हैं, दो कॉपी, मतलब कुछ भी दो चीज़ों को जोड़ना होता है, कुछ ना कुछ तो चीज़ चाहिए होती है ना। सेम यहीं पर ही, अगर आप इसको सब्जेक्ट बना रहे हो, इसको भी सब्जेक्ट बना रहे हो, तो दो सब्जेक्ट को जोड़ने के लिए कंजंक्शन तो चाहिए, तो ये सब्जेक्ट नहीं है।
ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट होता है वर्ब का रिसीवर। क्या ये वर्ब का रिसीवर है? एक्शन के वर्ब का, अ, मतलब वर्ब के एक्शन का रिसीवर है? नहीं, ये नहीं है। प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, प्रीपोजिशन इससे पहले है नहीं, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट नहीं है। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो तब आते हैं ना जब बी की फॉर्म, जब बी की फॉर्म क्या बनती है, मेन वो बनती है, तब ये क्या कहला, तब ये बनते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। इसके बाद आते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। कहाँ है बी की फॉर्म? बी की फॉर्म भी नहीं है तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट नहीं है। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, अरे ऑब्जेक्ट आया नहीं तो ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का है का, और ये वैसे मैंने अभी तक कराया नहीं है, इसको मैं बाद में कराऊंगा। तो इन सब चीज़ों से हमने देखा है कि ये प्रोनाउन नहीं है, Possessive Pronoun नहीं गए, नहीं बनेगा। तो यहाँ पर बनेगा क्या ये, एक मिनट में रफ कर देता हूँ सारी चीज़ें। देखिए सारी चीज़ें डिटेल से इसलिए करा रहा हूँ ताकि आप लोगों के दिमाग में चीज़ें बैठ जाएं। बैठ इसलिए जाएं क्योंकि एग्जाम कभी-कभी कुछ लेट होते हैं, तो वो चीज़ें काफ़ी लॉन्ग टाइम तक याद रखनी होती हैं, तो उसके लिए लॉजिक, उसके लिए रिपीटिशन, बार-बार अभ्यास करना पड़ता है, प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो ये बार-बार मेरी चीज़ों को बोलना, ये नाउन है, ये, ये चीज़ काम करता है, तो वो आप लोगों के दिमाग में वो चीज़ बैठ रही है। अब बैठ इसलिए रही है क्योंकि मैं रिपीट इतनी बार कर रहा हूँ, क्योंकि आदत हो गई है ना, मुझे पता है बच्चे को कैसे क्या करवाना है, कितना याद करवाना है, कैसे याद करवाना है। ओके, तो फिर से यहाँ पर आते हैं, आवर्स, आवर्स यहाँ पर क्या बनेगा, Possessive Pronoun बनेगा। तो यहाँ पर ये Possessive Pronoun बनेगा, लेकिन इसकी जगह यहाँ पर Possessive Pronoun बनाने की है नहीं, क्योंकि ये काम बोलेगा भैया मुझे काम करना हो, तो काम इसको दे नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर ये Possessive Pronoun ना बन के तो ये क्या बनाओगे इसको, यहाँ पर आवर्स काटो और यहाँ पर करो आवर, इस टीम के ऊपर अधिकार जताने वाला आ जाएगा, ये बन जाएगा adjective. Adjective भी कौन सा, Possessive adjective. क्लियर है यहाँ पे। अब एक और चीज रहेगी यहाँ पर अगेंस्ट, अगेंस्ट प्रीपोजिशन है, और मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि जब भी प्रीपोजिशन आएंगे, प्रीपोजिशन के बाद क्या आएंगे, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आएंगे, प्रीपोजिशन आएगी, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आएंगे। तो ये रही प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन का अब हमें ऑब्जेक्ट चाहिए। यूअर क्या होता है, यूअर तो यह है एक adjective होता है। देखो जरा यूअर कहाँ है, ये रहा। यूअर एक adjective होता है। Adjective कभी अकेला नहीं आता, ध्यान रखना, adjective कभी अकेला नहीं आता, क्योंकि देखो adjective का काम क्या होता है, विशेषता बताना। विशेषता किसकी, नाउन या प्रोनाउन की। Adjective जब भी आएगा वो अपने बाद नाउन या प्रोनाउन लगवाएगा। मैं कुछ और पोजीशन भी डिस्कस कर चुका हूँ पिछली वीडियोस के अंदर, वो, वो सारी चीज़ें यहाँ नहीं कराऊंगा, बट सिंपल ये कह रहा हूँ कि adjective का काम ये होता है नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करना, उसकी विशेषता बताना, what ever that, अ, मतलब क्वालिफिकेशन कुछ भी हो सकती है, वो, अम, बैड हो सकती है, गुड हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, किसी भी तरीके की क्वालिफिकेशन हो सकती है, क्वालिफाई कर सकती है बुरे तरीके से, अच्छे तरीके से, जैसे भी तरीके से। क्लियर। तो ये प्रीपो, ये प्रीपोजिशन आई, प्रीपोजिशन के बाद इसका ऑब्जेक्ट चाहिए, और ऑब्जेक्ट बनने का काम मैंने आप लोगों को कहा है कि या तो नाउन बनेगा या फिर प्रोनाउन बनेगा। पूरी english grammar में नाउन या प्रोनाउन ही सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन सकते हैं। तो ये adjective तो बन नहीं पाएगा, तो adjective बन नहीं पाएगा तो यानी चीज़ गलत लिखी हुई है। तो मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे दो ऑप्शन रखता हूँ, दो ऑप्शन रखता हूँ। यहाँ पर आना था your team, या मैं रखता हूँ यूअर्स।
दो चीजें रखी मैंने आप लोगों में, क्या लगाऊं मैं, यूअर टीम रखेंगे तो टीम यहाँ पर क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा इस प्रीपोजिशन का, और यूअर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला एडजेक्टिव बन जाएगा, वो भी possessive adjective. क्या ये गलत है? बिल्कुल सही है, ग्रामेटिकली आप इसको बिल्कुल सही कहोगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक मुझे बात बताओ, प्रोनाउन, प्रोनाउन बना क्यों है? प्रोनाउन बना है नाउन की रिपीटिशन रोकने के लिए। भैया नाउन का काम, प्रोनाउन का काम तो दे रखा है ना कि भाई जब मैं जो है वो नाउन की रिपीटेशन रोकूंगा, जब उसका यूज ही नहीं करोगे तो प्रोनाउन बना ही क्यों है? तो यहाँ पर बेटर चीज रहेगी यूअर्स। यूअर्स का मतलब क्या होता है? Your team ही होता है, क्योंकि टीम एक बार आ चुका है तो यूअर से समझ जाएंगे, एक तो अधिकार जता रहे हैं, एक तो अधिकार जता रहे हैं, ऊपर से किसकी बात हो रही है, टीम की बात हो रही है, तो प्रोनाउन ने उस, उस चीज़ को हमारे सामने क्लियर कर दिया। ओके, तो यहाँ पर यूअर्स बेटर रहेगा। मैं ये नहीं कह रहा your team गलत है, your team बिल्कुल सही है, लेकिन इसकी जगह सबसे बेस्ट आंसर रहेगा यूअर्स। एक सेंटेंस में दो एरर कभी नहीं आएंगे, ये समझाने के लिए मैंने लिखा है। Ours team has scored 400 run against yours, ध्यान रखना इस चीज को। नेक्स्ट वर्ड के ऊपर, नेक्स्ट सेंटेंस के ऊपर चलते हैं। Our is the best team in the world. अब इसमें देखो इन क्या है, प्रीपोजिशन है, यहाँ पर ये देखो ये रही मेंशन, इन प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद क्या चाहिए, प्रीपोजिशन के बाद चाहिए प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट, ये बना प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। The article होते हैं, तीन ही आर्टिकल होते हैं, ए एन और द, ये एन है, कहीं सोचो गलती से कुछ लिख दिया, ऑन लिख दिया, एन है वो। ओके, वर्ब क्या है, वर्ब ये रही मेन वर्ब, ये क्या बनेगी, लिंकिंग वर्ब। मैंने बताया ना बी की फॉर्म, बी की फॉर्म जब भी मेन वर्ब बनती है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहलाते हैं, उसके बाद क्या आते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं। कब ये बी की फॉर्म बी मेन वर्ब बनेगी, कब मेन वर्ब नहीं बनेगी, मैं ये भी बता चुका हूँ। जब इसके बाद अलग से कोई वर्ब आ रही हो तो इसको बोल दो हेल्पिंग वर्ब, वरना नहीं आ रही तो इसी को बोल दो मेन वर्ब। यहाँ पर कोई वर्ब नहीं आ रही तो इसकी यही बनेगी मेन वर्ब। अब इसके लिए क्या चाहिए, अभी एक बार और देख लेते हैं। बेस्ट टीम, ये टीम मैंने कहा ना सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेंगे, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कौन बनेगा, ये टीम बनेगा, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट ये टीम बनेगा। नाउन है, कलेक्टिव है, ओके, बेस्ट इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव है ये। ओके, यहाँ लिख देता हूँ क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। अब यहाँ पर देखो ये वर्ब आई, यह आर्टिकल है, ये वर्ब आई, इसके लिए हमें क्या चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए, इसके लिए हमें सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट कौन बनेगा भैया, सब्जेक्ट बनेंगे नाउन या प्रोनाउन, सब्जेक्ट बनेंगे नाउन या प्रोनाउन। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है मैंने यहाँ पे, आवर, आवर क्या होता है, एडजेक्टिव होता है, आवर क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। जरा देखो यहाँ पे ये रहा आवर एडजेक्टिव, तो आवर एडजेक्टिव होता है, एडजेक्टिव क्या सब्जेक्ट बनने का काम कर देगा, नहीं। मैंने क्या कहा, नाउन पूरी english grammar में सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनने की पावर इनके पास ही है। तो यहाँ पर आवर तो है एक एडजेक्टिव, ये कभी भी, अ, सब्जेक्ट बनने का काम करेगा नहीं, तो यहाँ पर क्या आएगा, आवर्स आएगा। लिख तो our team भी सकते हो, लेकिन टीम एक बार आ चुका है तो बार बार टीम की रिपीटेशन क्यों कर रहे हो, इसलिए आवर्स लिखेंगे। ओके, ग्रामेटिकली गलत नहीं होगा अगर our team लिखते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर वही बात आती है ना कि प्रोनाउन बनाए क्यों है, प्रोनाउन का तो काम डिसाइड, अ, डिसाइड है ना कि भाई ये तुम ये काम करोगे, असाइन किया हुआ है उसको काम कि भाई तुम प्रोनाउन की, अ, नाउन की रिपीटेशन रोकोगे।
ओके, आगे आओ चलो। An elephant can use its trunk in many ways. एक हाथी अपनी सूंड का इस्तेमाल कर सकता है अलग अलग तरीके से। फिर से देखो, इन प्रीपोजिशन है, वेज इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। मैनी इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव बोलेंगे यहाँ पे, लिख देता हूँ क्वांटी, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव। अब यहाँ देखो कैन मोडाल्स होते हैं, हेल्पिंग वर्ब है, इसके बाद ये मेन वर्ब आती है, ये मेन वर्ब रही। एलिफेंट कौन करेगा भैया इस यूज करने का काम? एलिफेंट करेगा, तो ये एलिफेंट क्या है? सब्जेक्ट है, डूअर है ना यहाँ पे, ये नाउन है, ये एन जो है वो आर्टिकल है। ओके, यूज क्या यूज करेंगे भैया? यूज करेंगे ट्रंक, सूंड, अपनी ट्रंक को यूज करेंगे, ऑब्जेक्ट बनेगा ये। ओके, अब ये बच गया एक वर्ड, ये बच गया एक वर्ड, ये क्या है? इट्स। देखो जरा, दो वर्ड होते हैं इट्स, एक होता है इट्स, यहाँ पर देखो ये वाला एक इट्स ये होता है और एक कोमा लगा के इट्स ये वाला बनता है। क्या फर्क होता है इनमें? जो कोमा लगा के ये वाला इट्स होता है, इसका मतलब होता है इट इज, इसका मतलब होता है इट इज, ध्यान रखना इस चीज को। अब यहाँ पर इट इज लगाया हुआ है तो जरा देखो ये क्या लिखा हुआ है, it is trunk, it is trunk, it is trunk. तो दिक्कत क्या है अभी मैं बताता हूँ आप लोगों को, दिक्कत क्या है। एन एलिफेंट कैन यूज, भैया एलिफेंट यूज करता है अपने ट्रंक को, तो हम अब यहाँ पर हमने क्या कर दिया, एक इट लगा दिया, एक वर्ब घुसेड़ दी धक्के से ही। अरे यहाँ पर मीनिंग क्या चाहिए था, अपनी सूंड को, इस सूंड का ऊपर अधिकार जताना था एलिफेंट का, तो निर्जीव चीज़ों के लिए इट लगाया जाता है, ध्यान रखना इस चीज़ को, निर्जीव चीज़ों के लिए इट लगाया जाता है। सजीव के लिए तो वैसे ही है तो उसके लिए हीज लगा दिया जाएगा, शी है तो उसके लिए हर लगा दिया जाएगा। तो यहाँ पर इट है तो इट, एलिफेंट है तो इस एलिफेंट के लिए इट लगना था, लेकिन ये इट्स का मतलब आ जाता है इट इज. यहाँ पे तो एक ये सब्जेक्ट बनाओगे, यहाँ पे ये वर्ब बन जाएगी, ट्रंक यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनता घूमेगा, इस सेंटेंस का मीनिंग भी नहीं बनेगा। देखो जरा, कोई सेंटेंस कैसे सही है, सेंटेंस ठीक है या गलत है, उसके दो चीज़ें होती हैं, या तो उसके, उसके पार्ट्स ऑफ स्पीच बिल्कुल सही लगे हों, दूसरा वो मीनिंग भी कन्वे कर दे। केवल पार्ट्स ऑफ सही, पार्ट्स ऑफ सही, सॉरी सॉरी पार्ट्स ऑफ स्पीच सही कर देने से सेंटेंस सही नहीं हो जाता, उसका मीनिंग भी कन्वे होना चाहिए। दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है सेंटेंस सही करने के लिए, मीनिंग और पार्ट्स ऑफ स्पीच, दोनों को, दोनों का कॉम्बिनेशन चाहिए। अगर यहाँ पर आप लोग इसको सब्जेक्ट बनाओगे, इसको वर्ब बनाओगे, इसको सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनाओगे, तो इसका मीनिंग कुछ नहीं बनेगा, मीनिंग ही अलग हो जाएगा। इसलिए बेटर क्या रहेगा, इस इट्स को आपको क्या करना था, इट्स करना था, इसके ऊपर अधिकार जताना था, इसलिए इट्स ये कोमे वाला ना आके सिंपल इट्स आएगा। ओके, possessive adjective है ये। अगला चलते हैं, the Ganga and its tributary flow in the northern plains of India. In preposition है, प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, ऑब्जेक्ट आते हैं। ये रहा प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, अरे प्लेन्स, प्लेन्स है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। एक मिनट मैं रफ कर देता हूँ, काफ़ी सारे बच्चे शायद इससे कंफ्यूज हो सकते हैं। ओके ओके, ओके, प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, प्लेन्स इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। नॉर्दर्न इसको क्वालिफाई करने वाला एक एडजेक्टिव बनेगा। ऑफ फिर से प्रीपोजिशन बनेगा और इंडिया इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। इतनी चीज क्लियर हुई। आओ जरा यहाँ पर फ्लो, फ्लो वर्ब है, फ्लो कौन करता है भैया, गंगा करता है, तो गंगा यहाँ पे सब्जेक्ट है, द आर्टिकल है, एंड कंजंक्शन है। भाई ट्रिब्यूटरीज, गंगा और उसकी सहायक नदियां क्या करती हैं, फ्लो करती हैं, बहती हैं, तो ये भी क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। दो सब्जेक्ट को आप जोड़ रहे हैं ना, देखो दो सब्जेक्ट को आप एंड कंजंक्शन से जोड़ रहे हो, जोड़ सकते हो, एक वर्ब के लिए दो सब्जेक्ट आ सकते हैं, उनको आपने कंजंक्शन से जोड़ दिया। फिर वही यहाँ पर ये इट इज लगा रखा है, ये इट इज क्यों लगा रखा है भाई, मीनिंग ही मीनिंग ही अलग बन जाएगा। एक अलग से आप इट इज लगा रहे हो, यहाँ पर फिर ये वर्ब आ गई, इसके लिए ये सब्जेक्ट आ गया, इससे मीनिंग ही कुछ और बन जाएगा। तो यहाँ पे इट्स नहीं, ये वाला इट्स नहीं चाहिए था, ये वाला इट्स चाहिए था बिना एपोस्ट्रोफी वाला एस। तो इसको ध्यान रखना जरा। देखिए एग्जामिनर आप लोगों को कहाँ फंसाने की कोशिश करेगा, जहां पर जिनकी साउंड सेम हो, ये रही इट्स। क्लियर। अभी तो और भी चीजें आएंगी, धीरे धीरे और भी चीजें करेंगे। आई होप सो आप लोगों को ये चारों सेंटेंस समझ में आ गए होंगे, पॉसेसिव केस कैसे यूज कर रहे हैं वो समझ में आ गया होगा। ओके, अब आप लोगों को करना क्या है, ये तीन सेंटेंस मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। अभी करना क्या है, आप लोगों को ये सेंटेंस ब्रेक करने हैं, इनके अंदर एरर है वो एरर सही करने हैं। ओके, तो वीडियो पॉज करिए। ओके, उम्मीद करता हूँ जैसा मैंने आप लोगों को कहा है, वीडियो पॉज करके आप लोगों ने एरर निकालने की कोशिश की होगी, इनको ब्रेक किया होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ब्रेक करना ही है सबको, मैं ना भी कहूँ तब भी आप लोगों को ब्रेक करना है, क्या पता मेरे माइंड से तब स्लिप हो जाए। आओ जरा देखो, हाँ प्रैक्टिस है ये। It's very dark outside the room, outside the room, so your, so so यहाँ पर गलत लिख दिया मैंने, मेरी गलती है, मैं टाइप करते वक्त हो गया। So you should, you should take a torch with you. कह रहा है कि आप, कि बाहर बहुत अंधेरा है, बाहर बहुत अंधेरा है, तो तुम्हें क्या ले जानी चाहिए, एक टॉर्च ले जानी चाहिए अपने साथ। ओके क्लियर। अब यहाँ पर इस सेंटेंस को ब्रेक करेंगे, ब्रेक करने की शुरुआत हम करेंगे वर्ब से। तो यहाँ पर देखो जरा, शुड ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब, टेक क्या है, main verb. Okay, so conjunction है, ये कंजंक्शन क्या कर रही है, दो क्लोज आए हुए हैं ना, एक ये वाला क्लोज है एक ये वाला क्लोज है, दो क्लोज को जोड़ने के लिए कंजंक्शन आई हुई है। तो यू इस शुड के लिए इसको सब्जेक्ट चाहिए, तो यू बनेगा subject. You should take what, क्या लेके जाओ भैया, टॉर्च लेके जाओ, तो टॉर्च बनेगा ऑब्जेक्ट इस वर्ब का। विद क्या है, प्रीपोजिशन है, और व्यू क्या बनेगा, इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा, ए आर्टिकल है। ओके, इतनी चीज क्लियर होगी हमारे सामने। आओ जरा यहाँ पर आउटसाइड क्या, आउटसाइड प्रीपोजिशन होती है। देखो आउटसाइड एक एडवर्ब भी हो सकती है, वेट आउटसाइड। लेकिन ये आउटसाइड कब प्रीपोजिशन होगी, कब एडवर्ब होगी, बिल्कुल सिंपल सी बात, जब इसके बाद इसके बाद कोई नाउन आ रहा हो तो इसको बोल दो प्रीपोजिशन, आउटसाइड द रूम, यहाँ पर ये आ रहा तो ये प्रीपोजिशन है, ये रूम क्या बनेगा, इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यहाँ पे द आर्टिकल है। क्लियर। अब यहाँ पर देखो वेरी डार्क, वेरी क्या होता है, एडवर्ब होता है, इंटेंसिटी बढ़ाने वाला, इंटेंसिटी बढ़ाने वाला। ये डार्क है, एडजेक्टिव है, डार्क है, एडजेक्टिव है। अब यहाँ पर आपने देखा ये इट्स, इट्स एक फिर से एडजेक्टिव आ गया, यहाँ पे possessive adjective आ गया, possessive adjective आ गया। भाई साहब ये अधिकार किसके ऊपर जता रहा है, एडजेक्टिव तो लगा दिया आपने, एडजेक्टिव तो लगा दिया, लेकिन अधिकार किसके ऊपर जता रहा है? अधिकार जताने के लिए कुछ चीज़ तो चाहिए अपने को, खाली पीली का एडजेक्टिव कैसे आ सकते हैं? तो इट्स यहाँ पर गलत लगा हुआ है, आना क्या था एक्चुअल में देखो ये कंजंक्शन बैठी, कंजंक्शन बोली कि भैया मैं जो काम है मेरा दो क्लोज को जोड़ना है। क्लोज क्या होता है, जिसके अंदर सब्जेक्ट वर्ब का पेयर होता है, प्लस सब्जेक्ट वर्ब का पेयर होता है, इनको जोड़ने के लिए कंजंक्शन बीच में आ जाती है, क्लोज कहलाते हैं। क्लोज में यहाँ पर देखो इसमें कहीं पर भी आपको वर्ब दिखी नहीं दिखी तो वर्ब मिसिंग थी। दूसरी चीज़ इसमें कहीं सब्जेक्ट दिखा नहीं दिखा तो सब्जेक्ट भी मिसिंग था। तो ये वाली जो चीज़ थी, कोई बंदा ये लगाना चाह रहा था, कोई व्यक्ति ये चीज़ लगाना चाह रहा था, उससे गलती से इट्स लग गया, लगाना उसने ये एपोस्ट्रोफे वाला इट्स था। इसका मतलब क्या था, इट इज़. अब जरा देखो इट इज़ लगाते ही क्या क्या चीज़ें हो जाएंगी। ये जैसे इट इज़ किया तो इस में इस जो है वो मेन वो बनेगी, इट यहाँ पे सब्जेक्ट बनेगा, इस क्लोज में इसका सब्जेक्ट और वर्ब आ जाएगी, और ये डार्क जो है यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा, ये डार्क इस इट को क्वालिफाई करता हुआ मिल जाएगा। सारी चीजें देखो जो जो अब तक कराया है ना मैंने, अब तक कराया है, वो सारी चीजें एक दूसरे से लिंक हो रही हैं। भैया सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेगा, ये एडजेक्टिव बैठा है, अकेला एडजेक्टिव आएगा नहीं, इसको कुछ ना कुछ चाहिए था तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेगा, इस सब्जेक्ट के बारे में बताएगा। तो फिर से बता रहा हूँ, अगर आप यहाँ तक पहुंच गए हो, समझ आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आ रहा तो जाकर पिछले वाली वीडियो देख लो, क्योंकि वो सारा भी सारी जो एक तरीके से नींव डाली गई है मैंने वहां पे, नींव डाली है मैंने, ताकि आप लोग ये चीजें समझ पाओ। ओके, अगला सेंटेंस देखो, मुझे लगता है कि काफी सारे बच्चों को इसमें बड़ी टेंशन आई होगी, मतलब टेंशन हुई होगी, दिक्कत बहुत आई होगी। दिक्कत क्यों आई मुझे पता है, आओ जरा देखो। इज मेन वर्ब है, मदर सब्जेक्ट है, माई इसके ऊपर अधिकार जताने वाला एडजेक्टिव है, possessive adjective है, डॉक्टर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, नाउन है, कॉमन है, ए आर्टिकल है, एंड क्या है, कंजंक्शन है। अब यहाँ पर काफी सारे बच्चों ने कैसे किया होगा, my mother is a doctor and she is the teacher, my mother is a doctor and she is the teacher. बच्चे तो ये बोलेंगे फर्दनी से, क्योंकि पढ़ने लिखने में सर हमने तो देखा ही ऐसा है, हमने तो कभी ऐसा अटपटांग तो सुना ही नहीं, हीज हीज क्या होता है। तो जरा देखो, इसके लिए मैं एक सेंटेंस लिख रहा हूँ, मुझे बताना जरा सही सही है गलत। मैं यही लिख रहा हूँ, my my mother, my mother is a doctor, my mother is a doctor and and Yours, yours is a teacher, yours is a teacher, your तुम्हारी, तुम्हारी माता जी क्या है, एक टीचर है। अब जरा यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दो बंदों की बात हो रही है। जैसे मैं कह रहा हूँ कि मेरी माता जी तो एक डॉक्टर है और तुम्हारी, तुम्हारी एक टीचर है। ये यूअर्स एक्चुअल में है क्या, यूअर्स ये एक्चुअल में है your mother. ये मदर की रिपीटेशन मुझे रोकनी थी, साथ ही साथ अधिकार भी जताना था, तो इसलिए यूअर्स लगा दिया ना मैंने। ये तो फर्दर नहीं समझ जाएंगे। Is main verb है, डॉक्टर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, ए आर्टिकल है, मदर यहाँ, मदर यहाँ पे सब्जेक्ट है, माई इसके बाद अधिकार जताने वाला एडजेक्टिव है, एंड कंजंक्शन है, एंड कंजंक्शन है। यहाँ पर यूअर्स, your subject बनेगा, is main verb बनेगा, मेन वर्ब नंबर दो बनेगा, टीचर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट नंबर दो बनेगा। ओके, यहाँ पे तो यहाँ पर जब आप लोगों ने समझा ये यूअर्स आ सकता है, यानी यूअर्स का मतलब होता है your mother, तो ये हीज में क्या दिक्कत थी, हीज भी तो वही है ना। जरा देखो यहाँ पे ये हीज लगा हुआ, देखो ये हीज दो चीजों में लगा हुआ है, हीज possessive pronoun और possessive adjective. अब काफी सारे बोलेंगे सर ये possessive adjective क्यों नहीं हो सकता, मैं यही उससे कम पूछूंगा क्यों ये possessive pronoun क्यों नहीं हो सकता। भैया दोनों की स्पेलिंग सेम है, दोनों की प्रोनाउंसिएशन सेम है, तो ये तो possessive pronoun और possessive adjective दोनों का काम कर सकते हैं। तो एक तरीके से देखा जाए तो सेंटेंस बिल्कुल सही है। Possessive pronoun देखें तो सर यहाँ पर क्या his mother नहीं कर सकते, मैं बेशक कर सकते हो, his mother कर सकते हो, यूअर्स मदर कर सकते हो, कुछ भी कर लो तुम, your mother, yours नहीं your mother कर लो, their mother कर लो, कुछ भी कर लो, यहाँ पे हर मदर कर लो, यहाँ पर फिर से दोबारा my mother कर लो, या फिर कोई नाम ही लिख लो, यहाँ पर कुछ भी कर सकते हो। मैं ये कह रहा हूँ कि देखो सेंटेंस रॉन्ग होता है तो उसको सही करने के नंबर मिलते हैं, ना कि सही को काट के सही करने के। समझ में आया? इस सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, सेंटेंस एरर फ्री है। ये चीज इसलिए बताई रखी है क्योंकि ये जो हीज है इसके ऊपर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है, क्योंकि इन दोनों की स्पेलिंग सेम है, दोनों की प्रोनाउंसिएशन सेम है, लेकिन इनके काम देखो जरा, possessive pronoun और possessive adjective. पढ़ने लिखने में अटपटा लगा और फर्दनी यहाँ पे बच्चे ने गलती की और नंबर कटा। तो हिज यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट नंबर दो है, इज यहाँ पर मेन वर्ब नंबर दो है, टी सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट यहाँ पर ये बन जाएगा, ए आर्टिकल है। क्लियर यहाँ पे? ओके, आओ जरा लास्ट सेंटेंस हम देख लेते हैं। नीचे वाला मैं रफ कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है, थोड़ी सी मुझे स्पेस की ज़रूरत आ पड़ती है। ओके ओके, हो गया हो गया, बस बस थोड़ा सा और रह गया। ओके ओके, आओ जरा माई, अरे यार ये क्या लिख दिया मैंने, my bag आना था, my bag आना था, गलती से my bad लिख दिया मैंने, पता नहीं क्या लिख रहा हूँ मैं भी। My bag is very small so if you want a big one you should take her. आओ जरा यहाँ पे देखो, बैग यहाँ पे सब्जेक्ट है, इज यहाँ पे मेन वर्ब है, बी की फॉर्म लिंकिंग वर्ब बनेगी यहाँ पे। इसके बाद क्या आएंगे, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आएंगे, स्मॉल यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, वेरी इसको क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब है, स्मॉल क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है, एडजेक्टिव बनेगा या एडवर्ब बनेगा, जरा ये देख लेना। माई इसको क्वालिफाई, माई, माई इसके ऊपर अधिकार जताने वाला क्या बनेगा ये? एडजेक्टिव बनेगा, possessive adjective. ये क्या बनेगा? स्मॉल, स्मॉल यहाँ पे एडजेक्टिव बनेगा, ध्यान रखना क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। यहाँ पर सो कंजंक्शन है, इफ भी कंजंक्शन है, दो दो कंजंक्शन। सर ये दो दो कंजंक्शन क्यों? क्योंकि दो तीन क्लोज हैं, एक ये रहा क्लोज, एक ये रहा क्लोज और एक ये रहा क्लोज, तीन क्लोज हैं, एक दो तीन, तो दो क्लोज, तीन क्लोज को जोड़ने के लिए दो कंजंक्शन यहाँ पर आई हुई है। Okay, won't main verb number दो होगी, दो लिख रहा हूँ यहाँ पे, वर्ब टू नहीं लिख रहा हूँ, वर्ब मेन वर्ब नंबर दो, सब्जेक्ट नंबर दो, क्या लेके जाओ भैया अगर तुम्हें बड़ा चाहिए तो ऑब्जेक्ट हो गया ये वन, बिग वन, ये क्या है? ये बैक की रिपीटिशन रोकने के लिए आ रहा है, बैक की रिपीटिशन रोकने के लिए वन हम कर सकते हैं, ठीक है। अरे यार फिर से वन यहाँ पर अपना प्रोनाउन है ये, बिग इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया। आगे देखो should, should main verb number तीन होगी, मेन वर्ब नंबर तो आई नहीं, मेन वर्ब नंबर नहीं, helping verb, helping verb take main verb number तीन होगी, you subject number तीन हो गया, टेक what, take भैया हर, ये हो गया ऑब्जेक्ट। अब जरा क्या था सोचो जरा, इस सेंटेंस का मीनिंग क्या था? इस सेंटेंस का मीनिंग ये था कि आप गए अपने दोस्त के पास, अरे यार अरे यार अरे यार, ये आप हो, मैं बनाता हूँ आपको, थोड़े लंबे बाल कर देता हूँ। आप गए अपने दोस्त के पास, उसके बाल खड़े हैं, ठीक है। आप अपने दोस्त के पास गए और उसको कहा यार मुझे ना बैग चाहिए, मुझे बाहर जाना है, कहीं घूमने जाना है। तो आपका दोस्त बोला कि यार देख मेरे पास तो ना छोटा है, मेरे पास तो छोटे वाला बैग है, अगर तुझे बड़ा चाहिए, अगर तुझे बड़ा चाहिए तो तू उसे ले जा, हर ले जा, टेक हर। भैया कह क्या रहे हो, मतलब बैग के बदले लड़की ले जा, ये क्या मतलब हुआ इसका सेंटेंस का? सेंटेंस का मीनिंग तो यही बना ना, my bag is very small so if you want a big one you should take her. भैया अगर तुम्हें बड़ा बैग चाहिए है तो उसको ले लेके चले जाओ। भैया हर क्यों लगा रहे हो यहाँ पे, लड़की बैग का बात हो रही है, लड़की तुम लेके आ रहे हो यहाँ पे, भाई लगाना क्या चाहते हो यहाँ? हर बैग कहना चाह रहे थे, बैग की बात हो रही थी, तो यहाँ पे हर की जगह क्या आना था? अरे यार ये बड़ा अजीब है यार, हर आना था। ओके सेंटेंस देखना ना, सेंटेंस की है बात, बैग की हो रही है, बैग के लेंगे ना, बैग के बदले लड़की क्यों पकड़ा देंगे? क्लियर? तो ये तो थी प्रैक्टिस की। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। मैंने आप लोगों को क्या क्या करवा दिया है यहाँ पर, पोसेसिव, पोसेसिव केस हो गया, पर्सनल केस हो गया, पर्सनल में सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस आ गए, दोनों आ गए, पोसेसिव में भी आ चुके हैं। तो ये वीडियो जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट ही रहने वाली है, तो इसको रिवाइज करना है यार, शेयर कर देना, हेल्प करना यार थोड़ी सी <laughs> मेरी, शेयर करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को, वीडियो को लाइक करो। और इस वीडियो से रिलेटेड आपको क्या चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में क्या मिलेगा आप लोगों को, वीडियो टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, साथ ही साथ फेसबुक का भी लिंक मिलेगा, जाकर देखिए वहाँ पे चेकआउट करिए। आप लोगों को आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीज़ें वहाँ मिलने वाली हैं। क्लियर? तो ये इन चीज़ों को आप रिवाइज करते रहिए। अगर जिन्होंने पिछली वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो पिछली वाली वीडियो भी देखिए तभी, क्योंकि अब ना लेवल बढ़ता चलेगा, धीरे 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 लेवल अप होगा।
ऐसा नहीं है कि आप सीधा यहाँ पर आओ और आप लोगों को चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी, ऐसा नहीं होगा। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं, ज़्यादा देर का भाषण नहीं रखूँगा। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video. जय हिंद।